गाईज आज free fire में आ चुका है hyper book का top of ends में आपको 100 diamond में hyper book मिल दिये और उसके अंदर गाईज आपको यो ओपी ओपी तगड़े तगड़े items मिल लेकिन गाईज अगर आप इस hyper book को खरी दिने जा रहे हो तो उससे पहले आपको इस वीडियो को पूरा देखने पड़ेगा व होगा साइज ची आपको इस वीडियो के अंदर पाता लगेगे तो भाई इस वीडियो को पूरा देख लें एंड हमेशे की तरह आप से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लाइक कर देना सेर करना आपने सभी फेंड करता चैनल पर नहीं हो पहली बार आई हो तो चैनल को सब है उसको क्लेम करने का ऑप्सन आ चुका हैँ तो मैं इसको सिंपल से हापको कर लेता हूं एंड ओके जो हमारा हाइपरवों का वालब सेक्षन में वह ओपन हो जाएगा मैं हापे लेप आप सेक्षन में चले जाता हूं यह जो तो कल पर सो ही ओपन हो गये थी मतलब 17 तारीक को यह ओपन हो चुकी थी लेकिन गाई थी रामपेज हाइपर बुक जो है हमें ओपन करने पड़ेगी 100 डायमेंड का टॉप करने में और 100 डायमेंड करी लिया है तो अब इसे अपग्रेड भी करना होता है जैसे हम अपनी इव्यो गन को खरीदने के बाद अपग्रेड करते ह सेम ऐसे ही और इसमें बहुत ज्यादा डायमेंड खर्च होने वाले है समझे रहो फ्री का कुछ नहीं है फ्री के तो आपके हाइपर बुक भी नहीं है और इसके बाद फिर उसे अपग्रेड भी करना पड़ेगा मतलब जितने कम डायमेंड उसको खैदने में लगे न उतन बहुत अच्छी बात है चलो अपने इस बैकपक को हम ओके करते हैं उसके बाद मैं यहां पर अपना यह ग्रैनेड के स्किन है ठीक है तो ग्रैनेड के स्किन के लिए यह टॉकन चाहिए होंगे आप लोग देख रहों के साइड में यूज टॉकन टो अनलोग दा पेस क्रोन चलो ठीक है तो यहां पर अपना जो सेकेंड वाला उप्सिन है इसकेल हमें चाहिए होंगे टॉकन और मेरे पास देख लोगा इस पांस टॉकन हो चुके है तो पेज टू को अनलोग करने के लिए मतलब इस ग्रैन के स्किन को क्लेम करने के लिए हमारे पास 20 टॉकन होना चा टॉकन है ना सेम यार ऐसे ही है यह भी आप इनकी क्रेट भी ओपन कर सकते हो ठीक है क्रेट में ज्यादा प्रॉफिट रहेगा क्योंकि क्रेट में आपके लगके साब से जाद आपको मिलेंगे बट गैस मैं आपको रिकमेंड करूंगा अगर आपके पास ज्यादा पैसे न और अगले वाले में 40 टोकन लगेंगे उससे अगले वाले में 80 लग सकते हैं कुछ ऐसी कर करके यहां पर बहुत तगड़ा खर्चा हो जाएगा मतलब 10-12,000 रुपे आपके उड़ जाएंगे 10-12,000 रुपे और 14-15,000 डायमंड जो भी खर्चोंगे ठीक है मैं अभी पूरा द लोक में खर्चा ना करके जो अपना रैंपेज का इव बंडल आने वाला है ना 26 जून को टॉकन टार इवेंट पर उसमें लगा लेना अगर निकालना है तो वह वरना कैस कोई जरुवत नहीं ठीक है और इस बार का जो रैंपेज इवेंटन है और मुझे फ्री रिवार्ट के मामले में तो बिल्कुल बेकल लगा पिछला वाला जो रैंपेज इवेंट था वो तो ठीक भी था लेकिन इस बार को जो रैंपेज इवेंट है ना उसमें फ्री के रिवार्ट समय ज्यादा अच्छे अच्छे नहीं दिये जा रहे है तो इस बार मुझे बुरा लेगा लेकिन हाँ जो डैमांड्स के रिवार्ट जो हमें डैमांड्स पे करने में दिये जा रहे है वो काफी तगड़े है और आपका रैंपेज इवे बंडल भी आएगा 26 जून को आई जाएगा तो गाईज अगर जो बंदे निकालना चाते हैं उसको निकालना इस रैंपेज है आप लोग दे के सकते हो यह सारे रिवार्ट हैं मजा नहीं आया मुझे तो ठीक है बाके आप लोग बताना आपको कैसा लगए रैंपेज इवेंट के फ्री रिवार्ट और तकड़े तकड़े रिवार्ट के तो कुछ कहना ही नहीं है ठीक है तो बस आज किस वीडियो में नहीं था उम्मित करूंगा आप लोगों को वीडियो पसंद देगी तो वीडियो को लाइक करने चैनल पर नहीं हो पहली बार यह तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेसन कॉल पर सटक लेना तो चले मिलते हैं अगले वीडियो में तिल देन बाई